The Earth News देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मैं हूं आपके साथ प्रेरणा जम्वाल। आज के द लाइफ स्टोरी के एपिसोड में जिन शख्स से हम आपको रूबरू करवाने वाले हैं, उन्हें I am sure किसी भी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे शो के मुताबिक जिस तरह से हम सबको इंट्रोड्यूस करवाते हैं, मैं आपको बता दूं कि वो हमारे Jammu वास हमारे Jammu की रहने वाली हैं। एक ऐसी जाबाज होनहार लड़की हैं जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में एक मुकाम हासिल किया है। None other than first biker girl of Jammu, Preeti Choudhary.
Thank you Prerna, thank you for having me.
First of all, a very warm welcome to our show. तो प्रीति, अ, सबसे पहले तो योर ओन ब्रीफ इंट्रोडक्शन हमारे व्यूअर्स के लिए।
आपने दे दी इंट्रोडक्शन एक छोटा सा वर्ड यूज़ करके बाइकर। सभी को मेरा नमस्ते।
जी।
मेरा नाम Preeti Choudhary है और Jammu की रहने वाली हूँ। Jammu के लोग मुझे फर्स्ट biker गर्ल के नाम से जानते हैं। काफ़ी साल हो गए हैं मुझे बाइकिंग करते और बड़ी सारी बच्चियों को प्रेरणा देती हूँ, कोशिश करती हूँ उनको बाइकिंग सिखाऊँ और खुले आसमान में घूमें वो भी।
सो व्यूअर्स, मैं आपको बता दूं कि जिस तरह सा जिस तरह से अ, Preeti Choudhary प्रेरणा का स्रोत बनकर सभी स्पेशली महिलाओं के लिए उभर के आती हैं, उसी तरह से अ, शक्ति उद्घोष करके एक जो ग्रुप है वो चला रही हैं, जिसमें वो स्पेशली महिलाओं को, गर्ल्स को, युवतियों को ट्रेनिंग देती हैं आर्मी के लिए, पुलिस के लिए। तो ये क्या, इस मिशन का क्या मोटिव क्या है, थोड़ा हमारे व्यूअर्स को बताइए।
प्रेरणा, जब ये स्टार्ट किया था कोविड के दौरान पे इसकी शुरुआत हुई थी और इसका नाम मिशन शक्ति रखा गया था। लोग मुझे मिशन शक्ति के नाम से जानते हैं, जबकि मिशन शक्ति एक गवर्नमेंट ऑफ India की एक फ्लैगशिप स्कीम भी है। तो लोग इसमें कई बार डाउट कर जाते हैं कि ये क्या है, सरकारी संस्थान है या कोई एनजीओ है। मिशन शक्ति के द्वारा चलाया गया एक मुहिम थी कि महिलाओं को अगर भारतीय सेना में, Jammu Kashmir पुलिस में या किसी भी वर्दी में अगर उनको डालना है, उनको प्रेरणा देनी है, उनको प्रोत्साहित करना है, तो क्या हमारे Jammu में पर्याप्त ऐसे साधन हैं, क्या ऐसे स्रोत हैं कि उनको एनकरेज किया जा सके कि आप पार्टिसिपेट कीजिए।
हम्म।
तो फीमेल्स के लिए बड़ा टफ हो जाता है बेल्ट फोर्स ज्वाइन करना।
जी जी जी।
पेरेंट्स भी अलाउ नहीं करते हैं समटाइम्स कि थोड़ी टफ जॉब है, बॉर्डर पे जाके लड़ना हमें लगता है महिलाओं के लिए इतना आसान नहीं रहता, परिवार होता है, जिम्मेवारियाँ होती हैं।
हम्म।
तो Jammu में भी मुझे लगता था, मेरा बचपन से ही शौक था आर्मी में जाने का, unfortunately I couldn't make it. तो मैं जिस लेवल तक जा चुकी हूँ, कोशिश करती हूँ कि उससे आगे भी बहुत सारे लोगों को पहुँचाऊँ। तो मिशन शक्ति हमने शुरू किया जिसमें हम लड़कियों को ट्रेनिंग देते थे। एक ऐसा कंसेप्ट लाया Jammu में कि पहली बार एक लड़की लड़कियों को ही कोचिंग देगी, लड़कियों के ही कॉलेज में।
हम्म।
तो एक बड़ा सेटअप क्लोज सा था कि आप लड़कियां जो परिवार ऑर्थोडॉक्स सेटअप से हैं, कुछ परिवार की मर्यादाएं होती हैं, बच्चियों को नहीं जाने देते हैं बाहर। तो हमने बड़ा ही एक क्लियर कट एक ऐसा सेटअप समाज में एक ऐसा मैसेज दिया कि एक महिला, एक लड़की जो खुद एक मतलब इस श्रेणी में आती है कि उसको भी भारतीय फौज सेना के लिए तैयारी करनी थी, आज वो बाकी महिलाओं को प्रशिक्षण दे रही है। और फीमेल्स जो हमारा गांधीनगर वुमेन कॉलेज है, वहाँ से बड़े सारे बच्चे पास आउट हैं, तो एक इमोशनल कनेक्ट जुड़ा होता है अपने कॉलेज के साथ।
जी।
वहाँ पे हमने वो ट्रेनिंग कंपोनेंट स्टार्ट किया। बहुत अच्छी चीज़ें उसमें कुछ ऐसी थी कि सुबह पाँच बजे ट्रेनिंग रखी थी, थोड़ा सख्त स्वभाव रखा था कि अगर आपको फौजी बनना है, आपको देश की सेवा करनी है, वर्दी पहननी है, तो सारी बाधाओं को काट के आपको सुबह आना पड़ेगा।
हम्म।
तो सुबह अर्ली मॉर्निंग उनकी ट्रेनिंग रहती थी, फिजिकल ड्रिल रहता था। और जब हम फिजिकल ड्रिल की बात करते हैं तो वो सिर्फ एक रनिंग में ही कन्फाइन नहीं हो जाता कि दौड़ लगानी है और रनिंग में आपको कंपोनेंट रहता है। जब आपको फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट क्वालिफाई करना है तो रनिंग करनी है। उसके अलावा भी महिलाओं की जो शक्ति है उसको केंद्रित करने का काम हम मिशन शक्ति में करते थे। उसके बाद उनको पढ़ाते थे जो भी उनका एकेडमिक का सिलेबस रहेगा उस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए, और कोशिश करते थे उनको खाना भी दें, फौजियों वाला खाना जो हम प्रोवाइड कर पा सकते थे उस टाइम पे वो हम प्रोवाइड करते थे।
ओके।
तो कुल मिला के ये यात्रा जो है दो तीन साल तक चलती रही। एक बैच आया, फिर अनफॉर्चुनेटली स्कैम हो गया सब इंस्पेक्टर के एग्जाम में। वो बच्चे कांस्टेबल के लिए भी अपीयर हुए, वो बच्चे सशस्त्र सीमा बल के लिए अपीयर हुए, बाकी सेनाओं के लिए भी उन्होंने आवेदन भरे।
जी। हम्म।
और तीन चार साल की जर्नी के बाद बहुत गर्व के साथ मैं ये कहना चाहती हूँ कि बहुत सारी बच्चियाँ हमारी, कम से कम पंद्रह के करीब बच्चियाँ जो हैं हमारी Jammu Kashmir पुलिस में as a sub inspector, as a constable, सशस्त्र सीमा में, अन्य सेना बलों में उनकी नियुक्ति हुई है।
ओके।
और ये सारे वो बच्चे थे जो पिछले तीन चार साल में मिशन शक्ति के साथ जुड़े हुए थे। आज मिशन शक्ति शक्ति उद्घोष के नाम से जाना जाता है। मिशन शक्ति को जब हम रजिस्टर करवाने के लिए गए तो एक नया नाम हमारे सामने रखा गया, शक्ति उद्घोष फाउंडेशन। अपने आप में एक एनजीओ है जो महिलाओं को प्रेरणा देती है भारतीय सेना या Jammu Kashmir पुलिस में भर्ती होने के लिए।
बहुत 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 अच्छी बात है ये तो, आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं। I am sure उन सभी लड़कियों के पेरेंट्स जो हैं उनकी ब्लेसिंग्स भी आपके साथ ही होंगी। अ, तो प्रीति, अ, ये तो रहा आपका। अब अगर हम आपकी कुछ चाइल्डहुड के बारे में अगर बात करें, जैसे कि हमने देखा है कि प्रीति को ऐसे हम देख सकते हैं, या तो हमने ऑन कैमरा देखा है या ट्रेनिंग देते हुए देता देखा है, या फिर हम कह सकते हैं कि रफ एंड टफ गर्ल, एक इस तरह से हम देख सकते हैं आपको। लेकिन आज हम प्रीति एज उनकी इनर पर्सनालिटी क्या है वो हम जानना चाहते हैं कि आप खुद में क्या है, क्या समझते हैं, मतलब आप अंदर से कैसी हैं, आपकी नेचर कैसी है, आपको क्या पसंद है, आपकी कुछ ऐसी चाइल्डहुड मेमोरीज जो आप हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर करना चाहें।
मेरे एक बड़ा मेरा बड़ा साधारण सा जीवन है। मैं छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढ लेती हूँ। एक तो कोई ज़्यादा प्लान्स और ज़्यादा गोल्स के अकॉर्डिंगली नहीं चलती। मुझे लगता है लाइफ बड़ी अनप्रिडिक्टेबल है, अनसर्टेन है, तो आपको ज़्यादा प्लानिंग्स नहीं करनी चाहिए। जैसा लाइफ आपके सामने आए उसको वैसा हंस के आप एक्सेप्ट करेंगे तो आप बड़ी दूर तक जाएंगे। और मेरी जो लाइफ का मेन मिशन है, मेन गोल कह सकते हैं, वो है अपने देश के लिए कुछ करके जाना। मतलब एक लाइफ है वो ऐसी होनी चाहिए कि लोग आपको याद रखें, फिल्मों की तरह नहीं, सच में मतलब यार इस बंदे ने कुछ कंट्रीब्यूट किया है और देश के लिए किया है।
याद रखें। हम्म। ओके।
हमारा जीवन माता पिता की देन है, एक संसार में हम रहते हैं, एक सोसाइटी में हम रहते हैं, खुद के लिए तो सारा कुछ कर ही रहे हैं ना, सोसाइटी को कैसे कंट्रीब्यूट करें, that is how, that is my inner personality.
हम्म।
और बड़ी छोटी छोटी चीज़ों में मैं खुशी ढूंढ लेती हूँ, ज़्यादा प्लानिंग करके नहीं चलती हूँ। बाइक मिल जाए तो मतलब मुझे लगता है जीवन का क्रक्स।
<laughs> क्या स्टार्टिंग शुरू से ही आपको बाइक्स पसंद थी?
<laughs> बिल्कुल, मैं मतलब कहीं पे भी जाती हूँ, मेरा ट्रैवल का मोड जो रहता है, चाहे जहाँ मर्जी मैं जाऊँ, तो मैं हर जगह में ना ऑलवेज ऑन रहता है।
ऑलवेज ऑन।
तो लोग कहते हैं कि यार इतनी एनर्जी कहाँ से लाते हो? तो मुझे खुद में भी कई बार ऐसा शक पड़ता है कि इतनी एनर्जी मैं इसको चैनलाइज क्यों नहीं कर पा रही हूँ। मुझे भी लगता है कि मेरी एनर्जी अभी भी चैनलाइज करने की ज़रूरत है, मुझे भी किसी मेंटर की ज़रूरत है जो मुझे बोले कि इस दिशा में अपनी एनर्जी को लेके जाओ।
हम्म।
समटाइम्स क्या होता है कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है, आप फालतू के कामों में उसको निकाल देते हो और आपका कोई लक्ष्य प्राप्ति नहीं होती है। बट मेरा लक्ष्य प्राप्ति वो बाइक के माध्यम से या ट्रेनिंग के माध्यम से या फिर अपने आप को एग्जॉस्ट करके कितना मैं सोसाइटी को रिवर्ट कर सकती हूँ, इस माध्यम से मैं अपना जीवन जीती हूँ। और रही बात चाइल्डहुड मेमोरीज की, तो मैं बड़ी शरारती हूँ, ठीक है, जिन चीज़ों की मुझे ज़िद थी मुझे करना है तो वो मैं कर ही लेती हूँ, चाहे इस तरफ से चाहे उस तरफ से।
जी। ओके।
और मुझे लगता है कि लाइफ को बड़ा बैलेंस करके जीना मुझे आता है। कोई बात नहीं, मतलब स्ट्रगल सबकी लाइफ में होते हैं, उसको लेके रोना धोना करने की ज़रूरत नहीं होती है।
जी, जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
आपको जैसे ज़िंदगी मिले उसको।
तो फैमिली की तरफ से फुल सपोर्ट था आपको, बीइंग अ गर्ल कुछ ज़्यादा टफ नहीं रहा आपके लिए?
Jammu में हम रहते हैं, हम Jammu में रहते हैं, नॉर्मल साधारण मध्यम वर्गीय परिवार से आते हैं।
हम्म, हम्म।
जो आपकी फैमिली में कांस्टेंट है वही मेरी फैमिली में कांस्टेंट है। एकदम से फूलों का गुलदस्ता नहीं होता कि जाओ आप बाइक चला लो।
हम्म, जी, जी।
बाइक चलाना एक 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 अलग तरह से मैं बोलूँ, मतलब एक ऐसी दिशा है जो नॉर्मल लड़कियां नहीं करती हैं। मतलब काम करो ना, करियर बताओ क्या है, पैसे मिलेंगे क्या इससे, पढ़ाई की है तो करियर बताओ अपना, इससे क्या करियर बना सकते हो।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो Jammu में भी ऐसा सेटअप नहीं है, ऐसा समाज नहीं है, नहीं है, करती है।
आज भी ऐसी मेंटालिटी कहीं ना कहीं एक लड़की को इफेक्ट करती है।
तो पेरेंट्स की तरफ से थोड़ी ज़िद करनी पड़ती है, थोड़ा मनाना पड़ता है।
जी। हम्म, हम्म।
हाँ, अब हालांकि अब बड़ी देर हो गई है सारी चीज़ें करते, पंद्रह साल से ज़्यादा टाइम हो गया है। तो मुझे लगता है अब थोड़ा एक परसेंट फैक्टर है कि उनको कन्विंस करने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होती, अब सिर्फ बताना ही पड़ता है कि हम करना है, वो उनको लगता है ये मानेंगे तो नहीं।
हम्म।
परंतु शुरू शुरू में मुझे भी सेम प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी थी, कन्विंस करना पड़ता है। लड़कियों के पास बाइक कहाँ से आ जाती है, बाइक नहीं होती है लड़कियों के पास, इतनी बड़ी मशीनरी आपको खरीदनी, उसकी परमिशन मांगनी है, चाहे खुद की ही खरीदनी हो, फिर कहीं जाना है आपको, लेह लद्दाख जाना है, आपको करगिल जाना है, तो आपको परमिशंस मांगनी पड़ती हैं जो रिस्क इन्वॉल्व रहते हैं, रोड पे आप जा रहे हो।
हम्म। जी, जी। जी, जी। हम्म।
तो मुझे लगता है कि वो सारी चीज़ें जो आपने अपनी लाइफ में कभी ना कभी फेस की हैं, मैंने भी फेस की हैं। बट ये है कि हमें रास्ते निकालने आने चाहिए, मतलब उनको लेके आप कब तक बैठे रहोगे कि मेरे
एक फोकस होना चाहिए कि हमें वहां तक पहुंचना है, तो बाय हुक बाय क्रुक।
पहुंचना है, मंजिल खुद मिल जाएगी, आप निकलो तो सही, आप निकलो तो सही।
जी, जी।
वो एक बड़ा कॉमन सा शेयर है, बहुत जगह आजकल मैं सुनती हूँ कि मिली जाएगी मंजिल भटकते भटकते, गुमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं।
रास्ते अपने आप निकल जाएंगे।
तो हम वही हैं कि जो मंजिल ढूंढ ही लेंगे, घर बैठ के सोचते रहेंगे तो कुछ कर नहीं पाएंगे।
हम्म। एब्सोल्युटली। ओके। तो अ, हम देखते हैं जैसे कि आजकल अ, अगर यंगस्टर्स की अगर बात करें तो स्टंट बाइकर्स जो है काफ़ी ज़्यादा जो यूथ जो है वो स्टंट्स की तरफ भी अपना रुझान बढ़ा रही है, तो इसके लिए आप क्या कहेंगे?
देखो प्रेरणा, स्टंट करना जो है ये किसी स्पोर्ट्स की कैटेगरी में नहीं आता। स्टंट को जो है उसको किसी स्पोर्ट्स की कैटेगरी में नहीं माना जाता। हालांकि मोटर बाइकिंग जो है, आप देखो सर्किट्स बनाए हुए हैं, रोड ये मतलब बाइकिंग के लिए सर्किट्स होते हैं, रेस कार रेसिंग होती है उसके लिए सर्किट्स होते हैं, स्टंट के लिए कोई ऐसी जगह नहीं बनाई गई है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये स्पोर्ट्स की श्रेणी में नहीं आता है। यंग बच्चे आजकल बहुत नौजवान जो होते हैं अपने माता पिता को कन्विंस करके हैवी हैवी बाइक्स ले लेते हैं।
हम्म, हम्म।
मतलब जिनकी मशीनरी जो है, बाइक्स की जो मशीनरी है वो देख के भी आपको हैंडलिंग में भी डर लगता होगा। और उन बाइक्स में स्टंट करना, व्हीली परफॉर्म करना, बिना हेलमेट के खड़े होकर चलाना, मतलब टेढ़ी मेढ़ी हरकतें करना, और वो सारी हरकतें वो रोड पे करते हैं। अपने आप की जान को तो वो खतरे में डाल ही रहे हैं, दूसरों के लिए भी वो थ्रेट पोज करते हैं। और बड़े बड़े सारे लड़कों के साथ मैंने देखा लड़कियां भी पीछे बैठी होती हैं, ऊटपटांग सी वीडियोस आपके सामने आती हैं और समाज में एक गलत इम्पैक्ट पड़ता है।
जी, जी। हम्म। जी, जी।
जो छोटे छोटे बच्चे हैं इन सब चीज़ों से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं स्टंटबाजी से, तो उनको भी लगता है हम ये करेंगे, तो वो अल्टीमेटली अपनी जान को उनको भी रिस्क में डालते हैं, लोगों के लिए भी थ्रेट पोज करते हैं।
हम्म। जी।
तो गवर्नमेंट को स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। जो ट्रैफिक पुलिस कर्मी है या जो भी एजेंसीज इसके लिए काम करती है उनको चेक रखना चाहिए। स्टंटबाजी कर सकते हैं हम, ऐसा नहीं है कि पूरे भारत में बड़े सारे लोग करते हैं, प्रोफेशनल स्टंटबाज भी होंगे, बट आपको जब ये चीज़ें करनी है उसका एक प्रॉपर जगह होती है। सड़कें नहीं बनाई गई हैं स्टंट करने के लिए, पहली बात।
जी, जी।
दूसरा, आपके कारण सामान्य लोग जो हैं, एवरेज कोई भी बाइकर है, मैं हूँ, आप हो, आप स्कूटी चला रहे हो, तो आपके ऊपर भी एक ब्लैक मार्क लग जाता है, यार ये छपरी लोग हैं, छपरी वाली हरकतें करते हैं, शो ऑफ करेंगे।
हम्म। हम्म। शो ऑफ।
बाइक्स इतनी महंगी महंगी होती हैं, मतलब वो बाइक्स इन सड़कों के लिए नहीं बनी हुई हैं जहाँ पे एवरेज मिडिल क्लास के लोग जा रहे हैं, ट्रैफिक होता है, वहाँ पे आप स्टंट करेंगे तो आप लोगों की जान को खतरे के साथ खेल रहे हैं।
जी। हम्म।
आई रिक्वेस्ट एवरीवन, एग्जैक्टली family नहीं देखती है, मतलब ये सब यूट्यूब के लिए, Instagram के कुछ लाइक्स कमेंट के लिए आप ये चीज़ें कर रहे हो।
साथ ही साथ अपनी फैमिली को भी ऑब्वियसली। हम्म।
Come on, there is something other to do. आप अपने देश के लिए कुछ करो। मतलब यूथ को आपने अगर अपने पीछे लगाया है, बीइंग एन इन्फ्लुएंसर, अगर मैं कोई ऐसी हरकत करूँ, लोग मुझे चार फॉलो करते होंगे तो वो सोचेंगे ये हमारी इंस्पिरेशन तो यही है, मैं ये अगर ये ऐसा काम कर सकती हमें भी करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो लोगों को ना सोचना चाहिए ऐसी हरकतें करने से पहले।
एक गलत मैसेज जाता है स्पेशली। जी, जी।
जिनके मिलियंस फॉलोवर है यूट्यूब से पैसा कमाने के लिए या लाइक कमेंट के लिए गलत चीज़ें मत प्रमोट करो। और अगर ये स्टंटबाजी आपको करनी भी है तो वो रोड पे ना करें, जहाँ इसके लिए जगहें बनाई गई हैं वहाँ जाके प्रैक्टिस करें with proper riding gears.
हम्म। Absolutely. अ, तो अ, प्रीति, जैसे कि मेरा खुद का भी यही एक्सपीरियंस है, मैंने जिनको भी बाइकर्स को देखा है, मैंने आपको भी मोस्टली देखा है, leather jacket and all that, well पूरा प्रॉपर आपका जो एक ड्रेस कोड रहता है, क्या ये कंपलसरी होता है कि लेदर जैकेट में ही आप ऐसे एक लॉन्ग, अ, जो बाइकिंग आप कर सकते हैं, लॉन्ग ड्राइव्स जो आपकी रहती हैं, या मतलब खुद के लिए आप मतलब अपने आप को वैसा वो बनाती हैं?
जो बाइकिंग गियर्स होते हैं ना प्रेरणा, वो एक तो आपको प्रोटेक्ट करते हैं, वो मस्ट होते हैं।
हम्म।
आपने किसी भी राइड पे जाना है, आपने 100-200 किलोमीटर बाइक राइड पे जाना है, तो क्यों गियर्स बनाए गए हैं, क्यों इतनी कंपनियां इतने महंगे महंगे प्रोडक्ट्स बना रही हैं, गियर्स बना रही हैं और बाइकर खरीदते भी हैं? वो इसलिए इंपॉर्टेंट होते हैं कि वो आपकी बॉडी की सेफ्टी के लिए काम आते हैं। आपने जो लेदर जैकेट पहनी होती है, समटाइम्स दूसरी जैकेट पहनी होती है, आपने मेरी शायद लेदर जैकेट देखी होगी, वो नॉर्मल मैंने पहनती हूँ, but normal proper riding jacket जो होती है उसमें प्रॉपर सेफ्टी गार्ड्स लगे होते हैं।
आपके शोल्डर को कवर करने के लिए, आर्म्स को, एल्बोज को कवर करने के लिए, बैक को कवर करने के लिए कि अनफॉर्चुनेटली किसी कारणवश अगर आपका कोई आपके साथ मिस हैपनिंग हो जाती है, आप गिर जाते हो, तो आपकी बॉडी प्रोटेक्टेड रहे, आपको कोई भी डैमेज ना हो।
हम्म।
और वो प्रोडक्ट इतने कॉस्टली होते हैं, यू वोंट बिलीव, जो अच्छे बाइकर्स होंगे ना वो उन्हीं पे पैसा इन्वेस्ट करते हैं।
उन्हीं पे।
मतलब हमारे लिए वो गहने हैं हमारे।
हम्म।
दस हज़ार की, बारह पंद्रह हज़ार की एक जैकेट होती है जो आपने सिर्फ पहनी हुई है, फिर आपके ग्लव्स होते हैं, नी गार्ड्स होते हैं, पैंट्स होती हैं, बूट्स होते हैं, ठीक है, गॉगल्स होती हैं।
ओके।
तो ये सारी चीज़ें, अच्छी हेलमेट, हेलमेट के बिना तो कोई बात ही नहीं है।
हम्म।
मतलब लोग बोलते हैं कि यार क्या दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार की हेलमेट लिए हो।
हम्म।
प्रॉपर I S I mark जो हेलमेट्स होती हैं अच्छी, वो प्रोटेक्ट करती हैं, कुशनिंग करती हैं आपकी बॉडी को। कभी भी झटका लगेगा, आप गिर जाओगे, तो वो सारे राइडिंग गियर्स प्रोटेक्ट इंश्योर करेंगे कि आपको बिल्कुल खरोच ना आए, सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से।
सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से।
हाँ, नॉर्मली जब हम थोड़े डिस्टेंस पे राइड करते हैं तो कई बार वो लेदर जैकेट पहन ली है, कुछ कवर करने के लिए पहन लिया, ताकि जब हवा का प्रेशर आपके बॉडी के कांटेक्ट में आए या कोई कीड़ा राइड करते वक्त जब आप लॉन्ग रूट पे जा रहे हो, कोई कचरा, कोई कीड़ा अगर आपकी कहीं टैप कर रहा है, आपको कहीं लग गया, मधुमक्खी लग गई, तो आपको वो फील ना हो उस टाइम पे कि मेरा बॉडी का ये पार्ट कवर नहीं था तो वहाँ आके उसने स्टिंग कर लिया या काट लिया या कोई कचरा आपकी आंखों में आ गया।
राइट। हम्म। हम्म।
तो उन सब चीज़ों से बचाने के लिए अपनी बॉडी को पूरा कवर करके बाइकर्स जाते हैं।
ओके।
राइडिंग जैकेट कोई भी हो, ऐसा नहीं कि लेदर जैकेट पहनते हैं, प्रॉपर जैकेट्स के साथ, प्रॉपर बूट्स के साथ, पूरे गियर्स के साथ राइड करना, और एक कॉन्फिडेंस आता है।
हम्म। ओके।
एक मतलब सबकी पर्सनैलिटी होती है, लोग रैंप वॉक करते हैं तो ऐसी ड्रेसेस पहनते हैं, हम बाइक्स पे जाते हैं तो अपने सूट्स में होते हैं, तो हमें बड़ी खुशी होती है।
जी, जी। जी, जी, जी। तो अ, प्रीति, अब तक की अ, अ, कोई बेस्ट जर्नी जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें आपकी बाइक राइड की, कोई स्पेशल?
सारी ही जर्नी बेस्ट है, मतलब स्पेशल, हाँ एक जर्नी बेस्ट है। अभी कुछ दिनों पहले मैं, हर साल सब लोग जानते हैं कि करगिल विजय दिवस पे हम लोग करगिल जाते हैं, तो लास्ट टू लास्ट ईयर हम लोग करगिल गए थे और मेरे साथ चार पांच लोग थे।
हम्म।
मेरी बाइक का ब्रेक डाउन हो गया रास्ते में ही, तो उसमें सडनली कुछ अ, मतलब आग लगी और हम लोग अभी सोनमर्ग भी नहीं पहुंचे थे, तो मुझे अपनी बाइक टो करके लेके जानी पड़ी कम से कम बीस तीस किलोमीटर तक, और मेरे सारे बाइकर्स ने हेल्प की, बारिश भी हो रही थी।
ओके। हम्म।
तो बेस्ट पार्ट मुझे ये लगता है कि मतलब मैं हर चीज़ के लिए प्रिपेयर रहती हूँ, तो किसी भी राइड पे जाना है, मैं अनप्लान्ड ऐसे निकल जाते हैं, कुछ भी सिचुएशन हो हम उसमें से भी ऑलवेज रेडी और उसमें से भी कुछ अच्छा ढूंढ लेते हैं।
टफ से टफ कोई ऐसा भी कोई सिचुएशन आ जाए, you are always ready. Okay. तो मैं वही आ, <laughs> जैसे कि अभी हम बात कर रहे हैं, मैंने आपसे कहा कि कोई स्पेशल मोमेंट, तो उसमें आप कोई अपना एक टफेस्ट मोमेंट ऑफ अपनी लाइफ का बता रहे हैं, तो I am really shocked कि हाँ आप अ, हमेशा जैसे कि आप इतनी रफ एंड टफ अपने आप को अ, बताती हैं, आप अंदर से भी बेसिकली रफ एंड टफ ही हैं, तो बहुत अच्छी बात है।
मैं दो personalities,
Being a girl, being a girl ऐसी पर्सनालिटी होना, हैट्स ऑफ टू यू, बहुत बहुत अच्छी बात है प्रीति।
thank you.
और आई एम श्योर इस वक्त जो स्पेशली लड़कियां जो हमें इस वक्त देख रही हैं वो भी बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो रही होंगी आपसे। आपकी खुद की लाइफ में आपकी इंस्पिरेशन कौन रही है?
मेरी इंस्पिरेशन मेरे फादर हैं।
Okay.
He always keeps on motivating me. मतलब नो मैटर हमारे झगड़े भी होते हैं, बड़ा कुछ हमारी, हम बराबर टेम्परामेंट के हैं दोनों, <laughs> मतलब एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती हैं, but still he motivates me. मतलब whatever be the reason, life में कोई भी चैलेंज आ जाए तो मुझे लगता है he is always there to you know tap me कि हाँ कोई बात, कोई टू पैट मी कि हाँ कर लोगे तो, है ना, तुम कर लोगे।
I am there for you.
और उसके साथ साथ मेरी मदर, तो वो आ, मतलब नॉर्मली हर बंदा बोलता है कि मेरे इंस्पिरेशन एक्स वाई जेड हैं, ये हैं, माता पिता तो रहते ही हैं, बट मुझे लगता है मेरे लिए ज़्यादा प्लस पॉइंट है मेरे पेरेंट्स का सपोर्ट करना।
Hmm, hmm.
इस एज में आके बाइकिंग करना, अपने करियर को एक साइड पर रख के, करियर भी चल ही रहा है, आपका प्रोफेशन, लोग पूछते हैं आप क्या कर रहे हो, लाइफ की और बड़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, उन सबको साइड में रख के मैं आराम से बाइक उठा के घूमती रहती हूँ।
जी, जी।
<laughs> तो मुझे लगता है कंपैरेटिवली उन लोगों का कहना कि हमारे माता पिता हमारे साथ हैं और मेरा कहना थोड़ा वाजिब लगता है कि मेरे पेरेंट्स की सपोर्ट पूरी मेरे साथ है। अभी मैं कल ही जयपुर गई थी, तो जयपुर से आते वक्त मतलब मैं अपने पेरेंट्स को बोल रही थी कि अगर मैं आपको सच बताऊंगी मैं कहाँ पे हूँ तो आप चिल्लाना <laughs> शुरू कर दोगे, बट झूठ मेरे से बोला नहीं जाएगा, चलो मैं बता ही देती हूँ, मैं सांभर लेक राइड पे आई हूँ। मतलब all of a sudden out of nowhere मैं जयपुर गई हूँ और जयपुर से सांभर लेक की राइड करने चली गई हूँ।
Okay.
तो घर वाले भी शौक थे, वो कहने लगे क्या है, मैं कहा यार मुझे मज़ा आया, मेरी आत्मा खुश हो गई। <laughs> कहते तुम्हारी आत्मा के लिए खाना है क्या ये बाइक चलाना? तो मैंने कहा ये ऐसा ही है। तो they are always there, they motivates me.
Okay. अ, तो जिस तरह से व्यूअर्स आप भी जानते हैं कि हमारे इस स्पेशल ब्रॉडकास्ट में हम एक छोटा सा सेगमेंट रखते, अ, सेगमेंट रखते हैं जिसका नाम है द रैपिड फायर। तो shall we start? Your passion?
Biking
Royal Enfield, Harley और dirt biking?
always आ रही,
Okay. Have you ever tried, sorry, have you ever tried dirt biking?
Never ever.
और अगर आपको मौका मिले तो आप ट्राई करना चाहेंगे?
चोरी चोरी की है, मैं सामने नहीं बता सकती हूँ। <laughs>
Okay. Okay, best travel destination?
Leh.
Okay. How many languages can you speak?
Three.
Which one?
English, Hindi, Dogri, Punjabi also.
Okay. Okay. What's your hidden talent?
<laughs> I guess it's always open. Everything is open. I have not kept any- anything hidden.
But still?
Cooking.
Okay, that's great. What makes you angry? Hmm, इतना इतना टाइम नहीं फिर भी।
<laughs> जब मुझे बाइक के लिए चलाने के लिए मना किया जाए और मुझे रोका जाए कि नहीं जाना राइड पे, that makes me angry.
Okay, okay. Biking in winters or biking in summers?
Throughout the year.
Okay. One person you admire the most?
My father.
Okay. How would you describe yourself in three words?
I am unstoppable.
Okay, so uh, ये था हमारा एक छोटा सा क्विक रैपिड फायर राउंड जो हमने प्रीति के साथ किया। So Preeti, last but not the least, women empowerment पे हम एक बात करेंगे और uh, आपसे एक मैसेज लेंगे स्पेशली फॉर गर्ल्स, ठीक है?
Be bold and be limitless, that's all. इतनी से मैं कन्फाइन कर दिया, आप एकदम से अपने लक्ष्य की तरफ काम कीजिए और लिमिटलेस हो जाइए। जो आपको करना है आप कीजिए और आसमान आपके लिए खुला है।
Well said, well said. So thank you so much Preeti for for having such a lovely conversation with us और हमारे व्यूअर्स को uh, अपना समय देने के लिए, उनसे रूबरू होने के लिए। Thank you so much.
Thank you Prerna, thank you.
So दर्शकों, ये थे हमारे साथ Preeti Choudhary, the first biker girl of Jammu, जिनसे हमने आपको रूबरू करवाया। अगले एपिसोड में फिर हाजिर होंगे एक और नई शख्सियत के साथ, आपको रूबरू करवाएंगे। तब तक के लिए देखते रहिए the Earth News with me Prerna Jamwal.